जय गुरुदेव। सच्चे ही साधक के लिए एक अंतरंग वार्ता के अगले सत्र में मैं Swami Vaishampayan Art of Living Foundation से आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज का ज्ञान पत्र पढ़ लेंगे, फिर उस पर चर्चा भी होगी। यह ज्ञान पत्र 18 अक्टूबर 2000 बेंगलोर आश्रम भारत में दिया गया। शीर्षक है, अपनी क्षमता की अज्ञानता तुम्हें विशाल बनाती है। हमेशा यह जान लो कि ईश्वर कभी तुम्हें ऐसी जिम्मेदारी नहीं देगा जिसे तुम पूर्ण करने के लिए समर्थ नहीं हो। यदि तुम डॉक्टर नहीं हो तो तुमसे कोई इलाज की अपेक्षा नहीं करेगा। यदि तुम बिजली मिस्त्री नहीं हो तब तुमसे कोई तार ठीक करने की अपेक्षा नहीं करेगा। तुम्हारी जिम्मेदारी उतनी ही होती है जिसे तुम पूरे करने के लिए सक्षम होते हो, और तुम यह नहीं जानते कि तुम्हारी कितनी क्षमता है। हमेशा यह स्वीकार करो कि तुम अपनी क्षमता नहीं पहचानते। तुम्हारी क्षमता की अज्ञानता तुम्हें विशाल बनाता है। जब तुम अपनी क्षमता जानते हो तब तुम उन्नति कर सकते हो, परंतु जब तुम अपनी क्षमता नहीं जानते तब तुम्हारी उन्नति आसमान छू सकती है। जब तुम जानते हो कि तुम क्या कर सकते हो, तुम उन कार्यों को कर लेते हो, पर जब तुम नहीं जानते तुम क्या कर सकते हो, तुम उन कार्यों को और बेहतर कर सकते हो। बहुत ही बढ़िया एक नजरिया गुरुजी ने यहां दिया कि जब तुम्हें अपनी क्षमता पता नहीं है ना, तुम नहीं जानते, तो तुम जीवन में कई गुना बेहतर कर सकते हो। क्योंकि जिसको क्षमता पता है अपनी, वो ना एक दायरे में सीमित रह जाता है। जिसको क्षमता के बारे में पता ही नहीं है वो तो करता जाता है, करता जाता है, करता जाता है। एक देखो, छोटा छोटा बच्चे को, छोटे बच्चे को किसी तुम कोई बड़ा सा आ, बेड सरकाने के लिए कहो, उसको पता नहीं है अपनी क्षमता, तो हो सकता है वो एक हाथ से भी कर देगा क्योंकि उसको पता नहीं है। लेकिन कोई बड़ा आदमी है, उसको अपनी क्षमता पता है, तो वो क्या करेगा, दो हाथ से भी बोलेगा अरे नहीं होगा, क्योंकि कॉन्सेप्ट्स है ना, क्षमता पता है, मुझे पता है मैं क्या कर सकता हूं क्या नहीं कर सकता हूं, तो उसके दायरे में ही सोच रह गया। कितना सुंदर ये ज्ञान पत्र है। जस्ट इमेजिन करो, जब मुझे मेरी क्षमता नहीं पता तो स्काई is a limit, फिर आसमान छू सकते हैं। लेकिन अगर मुझे मेरी क्षमता पता है ना, तो उस दायरे के बीच में ही मैं रह जाऊंगा।
वाह, नॉर्मली हमने बचपन से ये सुना होगा, अरे अपनी क्षमता को पहचानो, अपनी क्षमता को पहचानो, ये करो अपनी क्षमता, ये कॉमनली सुनते हैं ना, बच्चों को भी हम कहते हैं अरे अपनी जो भी कितना पोटेंशियल है उसको पहचानो तुम में। तो गुरुजी ने एक कंप्लीट दूसरा दृष्टिकोण दिया। अच्छा है तुम नहीं पहचानते हो, नहीं पहचानते हो तो कुछ भी हासिल कर सकते हो, पहचानोगे तो लिमिटेड चीजें ही हासिल कर पाओगे। <laughs> तो गुरुजी कहते हैं <clears throat> हमेशा यह जान लो कि ईश्वर कभी तुम्हें ऐसी जिम्मेदारी नहीं देगा जिसे तुम पूर्ण करने के लिए समर्थ नहीं हो। ये विश्वास मन में रखना, ये समझ मन में रखना, ईश्वर तुम्हें कभी भी कोई भी ऐसा काम नहीं देने वाला जो तुम्हारे बस में नहीं है, जो तुम्हारे क्षमता में नहीं है। यदि तुम डॉक्टर नहीं हो तो तुमसे कोई इलाज की अपेक्षा नहीं करेगा, सही बात है ना। अगर तुम डॉक्टर नहीं हो तो कोई आएगा क्या तुम्हारे पास, भाई टीका लगा दो, दवाई दो, ये इस तरीके की बीमारी है, ये कर दो, मुझे ठीक कर दो, ऐसे कभी हुआ है क्या? नहीं। हर किसी को पता है कि डॉक्टर के पास ही जाना है, तो डॉक्टर के पास क्यों जाते हैं? क्योंकि पता है डॉक्टर में वह क्षमता है वो करने की, है ना। तो तुमको ऐसे कोई काम नहीं दिया जाएगा जो तुम्हारे बस का नहीं है। जैसे हम <clears throat> डॉक्टर नहीं है तो कोई इलाज के लिए नहीं आएगा, यदि तुम बिजली मिस्त्री नहीं हो तो तुमसे कोई तार ठीक करने की अपेक्षा नहीं करेगा। अगर तुम इलेक्ट्रिशियन नहीं हो तो कोई कहेगा क्या कि अरे भाई वो पोल पे चढ़ के थोड़ी हमारी तार ठीक कर दो तो, या ये कनेक्शन गड़बड़ हो गया उसको ठीक कर दो तो, नहीं मांगेगा, कोई अपेक्षा ही नहीं करेगा, क्योंकि उनको पता है आप तो इलेक्ट्रिशियन नहीं हो, है ना, बिजली के मिस्त्री नहीं हो। तुम्हारी जिम्मेदारी उतनी ही होती है जिसे तुम पूरे करने के लिए सक्षम होते हो। ये याद रखना, तुम्हें जो भी जिम्मेदारी मिल रही है या मिली हुई है, तुम उसके लिए कैपेबल हो, ये दिमाग में फिट कर लो। <coughs> और तुम यह नहीं जानते कि तुम्हारी कितनी क्षमता है। हमेशा यह स्वीकार करो कि तुम अपनी क्षमता नहीं पहचानते। दूसरा पहलू क्या बताया, तुम्हें उतनी जिम्मेदारी जिम्मेदारी दी जाएगी कि तुम में वो क्षमता है पूरा करने की। और दूसरी बात यह कही है कि तुम ये भी स्वीकार कर लो कि तुमको पता ही नहीं है तुम में क्या क्षमता है। ये कभी-कभी क्या होता है, अरे मुझ, मुझे पता है मैं ये कर ही नहीं सकता, बस खत्म हो गया बात। जब तुमको पता है क्या सही में तुम क्या कर सकते हो, क्या नहीं कर सकते हो, कितना कर सकते हो, नहीं जानते। तुम अपने पोटेंशियल को वास्तविकता में नहीं जानते। तुम्हें लगता है तुम इतना कर सकते हो, लेकिन वास्तविकता में तुम नहीं जानते तुम में क्या पोटेंशियल है। तो हमेशा यह स्वीकार करो कि तुम अपनी क्षमता को नहीं पहचानते।
तुम्हारी क्षमता की अज्ञानता तुम्हें विशाल बनाती है। तुम्हारी जो क्षमता के प्रति की अज्ञानता है ना, वही तुम्हें विशाल बनाती है, वही तुम्हें बड़ा बनाती है। जब तुम अपनी क्षमता जानते हो तब तुम उन्नति कर सकते हो, परंतु जब तुम अपनी क्षमता नहीं जानते तब तुम्हारी उन्नति आसमान छू सकती है। <laughs> ये बहुत सुंदर कहा है। जब तुम्हें पता है ना तो तुम डेफिनेटली डेवलप कर सकते हो अपने आप को, लेकिन जब तुम्हें पता नहीं है ना अपनी क्षमता, तुम आसमान छू सकते हो। अमेजिंगली, अनबिलीवेबली तुम अपने आप को डेवलप और इवॉल्व कर सकते हो। क्यों? धन्यवाद दो कि तुम्हें अपनी क्षमता पता नहीं थी। <laughs> क्षमता पता होती ना, बस उस दायरे के भीतर ही सिमट के रह जाते, उस दायरे तक पहुंचते। ये नहीं कहता मैं नहीं पहुंचते, होता डेवलपमेंट, लेकिन अच्छा है खुशी मनाओ कि मुझे मेरी क्षमता पता नहीं है तो मैं तो आसमान भी छू सकता हूं, कुछ भी कर सकता हूं। जब तुम जानते हो कि तुम क्या कर सकते हो तो तुम उन कार्यों को कर लेते हो, पर जब तुम नहीं जानते तुम क्या कर सकते हो, तुम उन कार्यों को और बेहतर कर सकते हो। जब तुम्हें पता है ना तुम कुछ कार्यों को कर सकते हो तो डेफिनेटली तुम उसे पूरा करोगे, लेकिन जब तुम्हें पता नहीं है ना तो तुम उसे और बेहतर करोगे, क्योंकि तुम जानते नहीं हो ये तुमसे हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा। तो फिर आप देखो, जब तुम्हें पता नहीं है, जब पता है ना थोड़ा सा रिलैक्स रहते हो, ये ऑब्जर्व किया है, जब पता होता है ना तो थोड़ा रिलैक्स हो जाते, लेकिन जब पता नहीं है ना तो शरीर का कण कण उसमें सहभागी हो जाता है और वो यानी क्वालिटी चेंज हो जाता है, सब कुछ बदल जाता है। इतना बेहतर तुम्हें जब ये काम कर पाओगे कि नहीं कर पाओगे ये पता नहीं है, तब होने के चांसेस है। देखो ये बहुत ही एक आ, क्या कह सकते हैं, रिवोल्यूशनरी रिवोल्यूशन ला सकता है, ऐसा एक गुरुजी ने नजरिया दिया है ना। तो ये अच्छी बात है, तुम्हें अपनी क्षमता पता नहीं है, पता नहीं है तो तुम कुछ भी कर सकते हो, पता हो जाएगा ना तो फिर उतना ही लिमिटेड कर पाओगे। <laughs> तो आज से ये बढ़िया है, अपनी क्षमताओं का तुम्हें उसके प्रति जो सजगता नहीं है, अज्ञानता है ना, यही तुम्हारा वो एक मूल मंत्र हो जाएगा कि तुम्हें विशाल बना देगा, तुम्हें इतना ऊपर ले जाएगा जिससे तुम आसानी से आसमान छू पाओगे। तो अच्छा है तुम्हें अपनी क्षमताएं पसंद नहीं, पता नहीं है, उसके प्रति अज्ञान हो।
तो आज तो हम यहीं पे रुकेंगे और जैसे मैं कुछ दिनों से कह रहा हूँ, प्लीज आपको ये ज्ञान पत्र के बारे में क्या लगता है, उससे जुड़े हुए कुछ प्रश्न आपके मन में उठते हैं तो जरूर जरूर कमेंट सेक्शन में उसे लिखिए, उसके ऊपर हम जरूर चर्चा करेंगे। आ, बाकी के लोगों से भी देखो, कमेंट सेक्शन में आप प्रश्न लिखोगे तो बाकी के भी अपने जो व्यूअर्स है उनके भी मत हमें वहां पे मिलेंगे। मैं भी उसके ऊपर अपने मत या मुझे जो लगता है वो करूंगा। और जरूर कमेंट सेक्शन में आपको इन सारे ज्ञान पत्रों के बारे में क्या लगता है उसे आप लिखिए, प्रश्नों को लिखिए, उसके ऊपर हम कमेंट सेक्शन में चर्चा करेंगे। तो आज तो हम यहीं पर रुक रहे हैं, कल दोबारा मुलाकात होगी इसी जगह इसी समय किसी नए विषय के साथ। तब तक के लिए शुभ रात्रि, जय गुरुदेव।